हलो दोस्तों मैं नानम है सालोष स्वाद करता हूं अश्रीका हमारी उटूप चनल सागर मेंच में सीटेट 24 का एक्जाम पास करें पस एक ट्रिक में जिहां दोस्तों आज में इस वीडियो के मात्यम से आप लोगों को सीटेट का एक्जाम पास करने के लिए एक बहुत ही जवर्दर स्ट्रिक लेकर आया हूं जिस स्ट्रिक को मैंने भी फालू किया था और इस ट्रिक को फालू करके मैंने भी सीटेट का एक्जाम पहली बार में ही पास किया था लेकिन दोस्तों इस ट्रिक को जाने से पहले कुछ ऐसे सवाल हैं जो अक्सर students के दिमाग में आ जा जाते हैं जिनका आं के आपको solution बताने बास हूं नुस्तो पैले सवाल है जो अक्सर students के दिमाग में रहता है कि मैं cheerful पहले दिने जा रहा हूं क्या मेराигр actual exam पहले ही प्रयास में pass होगा या नहीं होगा तो मैं आपको बता दू कि बिल्कुल आपका सीटर का एक्जाम पहले ही प्रियास में पास होगा लेकिन वो कैसे होगा वो आज हम जाने के स्ट्रिक के माध्यम से कि स्ट्रिक में मैंने बताया है कि आपका सीटर के एक्जाम कैसे पास होगा पहले ही प्रियास में दूशर सवाल अफसर इस्टुलेट्स की दमाग में जाता है कि पेपर बन और पेपर टू क्या एक साथ दिया सकते हैं? अब BAT के जो कैंडिट्स हैं बहुत से पेपर टू ही देगे लेकिं जो BTC के कैंडिट्स हैं वो पेपर बन और पेपर डू दोनहीं ही देगे तो उकों लोगे के दिमाग में उल्जन है कि क्या मैं पेपर बन और पेपर टू की त्यारी एक साथ कर सकता हूं? तो जी और सीडेण स्टेट के ता लिए साफ करसकते हैं इसा जिलिए पंचिक, परेपर में फोरे कि लिए कि पूलाची है या सासल क दोलगे हमेशा है एप्जीश को दिये हुए बिना पैसे खर्च की हुए ही आप सिकेट के इंजाम की त्यारी बड़े आदाम से कर सकते हैं आप आएजए जानते हैं कि आप उसी चीज़े कैसे कर सकते हैं जिहां दोस्तों यह कोई trick नहीं यह एक बहुत ही important funda है जिसे अबसर students follow करते हैं seated का एक्जाम देने जाते हैं और उनका यहीं मानी सीटका एक्जाम पास हो जाता है और इसे मैंने भी फालो किया था और मेरे साथ यतने भी जो है ना मेरे साथ ही थे उन सब ने यही ट्रिक फालो की थी यकीन मानिए उन सब का सीटेट का एक्जाम बहुत ही अच्छे नमबर से पास हुआ है कि ज़सी पी पास करने के लिए सबसे पहले सिलेवर को अच्छे सबसे पास करने के लिए तब आपको पता हुआ कि हमको कुझी जब सबसे नहीं होना है और मैंने टॉपिक कबर कर लिया है और ये टॉपिक रह गया है ठीक है उसके दिलिए क्या है क्यान होना बहुत ही जुदूरी है दूसरा इंपोर्टेट पॉइंट है वह है CDP जैसा है जोस्तों भी मैंने हुदाया कि आप सेटेट के भाईले पेपर में इसा क्या पढ़ें इ है तो आप यकिन माली कि CDP का जो पोर्शन होता है पर लगवग 50% कवर करता है सीटेट का एंजाम जी हां दोस्तों के लिए क्या है कि आप CDP का जो पोर्शन है उसे बहुत ही अच्छे से इस्थिमाग करके बड़ी रगाटिक है तीसरा एक ठड़ पॉइंट है मुगा अच्छे से समझने के बाद आपको पता चल जाता है कि जो आगामी एक्जाम्स हैं उनमें क्या पैटर्न दखेगा और कैसे जो है नसी प्रशन हाँ पर आएंगे इस एक्जाम रेटिक है आई होग उसनों उमीद है कि एक आपकर पुसंद आई होगी और मिल नहीं एसे किसी आपके लिए जैहन बंदे मात रहा है